नमस्कार आदाब मैं आनूप सोनी क्राइम पिट्रोल सतर के ब्लैक हेडलाइन्स अध्याय के आज के एपिसोड में आप सब का स्वागत करता हूँ आज इस ब्लैक हेडलाइन्स की कड़ी में हम आपको एक ऐसा केस दिखाने जा रहे हैं जिस तरह के जुर्म की और जुर्म के मकसद की कोई कल्पना भी नहीं कर सकता साइड एटिया प्लो साइड एटिया मिश्रा आस पास देखो इस औरत की कोई आईडी प्रूफ यहां मडर का आपन मिलता है तो ओकी सर्फ शुकला सर्फ आप लोगों मेंसे किसी ने कुछ देखा? नई सर्फ इस औरत को जानते हो आप लोगी यही की है या कहीं और की है मालूम शी सर्फ घावर बाडी की कंडिशन को देखकर यह लग रहा है शायद इसके बच्चे को कहीं आसपास ही फेका हूँ शाँ इजुट्रिस के साइज के हिसाब से करीब साथ से आउट मैने का बृहून था मतलब के बच्चे को जन्प से पहले उस और आप का पेट काटकर बाहर निकाला गया पेट काटके बच्चा बाहर निकालने के लिए प्रॉपर सर्जिकल एकुपमेंस का इस्तिमाल किया गया है जैसे आम तोर पर डॉक्टरी जूज करते हैं लेकिन पेट काटने के बाद और उरत को वैसे ही छोड़ दिया गया जिसके वज़े से एकसर से ब्लड लॉस हुआ और उसकी मौत हो गई शुकला या तो यह किसी नौसीखे का काम लगता या फिर इस केस के पीछे दो कारण हो सकते हैं इल्लीगल एबोर्शन और इल्लीगल डिलिब्री उस ओरत के साथ कोई बलातकार या सेक्सवल असॉल्ड का भी मामला सामने आया है नहीं सब मतलब के शायद उस औरत का बच्चा ही उसकी मौत का कारण बना लेकिन क्यूं? बारतिय संस्कृती में औरत को देवी मतलब भगवान के बराबर माना गया है बलकि उसके भी उपर क्योंकि वो अपने भीतर एक जिन्दगी को पालती है और फिर असेहनी पीड़ा को जहिलते हुए उसे जन्म देती है हमने बच्चों के हॉस्पिटल, स्कूल, महले, गलियों और यहां तक के उनके घर से अगवा होने के किस्से सुने है लेकिन एक गर्वती महिला के पेट को चीर कर उसके अजन्मे बच्चे को अगवा करने का घिनोना जुर्म सब पहली बार सुन रहे थे कौन थी यह औरत जिसके साथ इतनी बरबरता की गई थी और क्यूं इससे किसी की क्या दुश्मनी, क्या नफरत होगी कि इतनी बेरहमी से इसका कतल करके उसके आजन में बच्चे को अगवा कर ले क्या दुश्मनी और नफरत ही इस दिल दहला देने वाले जुर्म का कारण थी क्या फिर वजय कुछ और ही थी इंस्पेटर सार कहा है बहुत जोरी काम है, मुझे कहा है इस पेटर साथ को रहे है सिर्मे से महने ले लिया सर अमे एक रिपूर्ट लिख वानने मेरी बीवी कल सुबे से लापता है सबजी लेने के लिए मार्गेट गई थी सर अभी तक वो आपस मी आई हर जगा पता किया सब जगा ढूंडा, सर और तो और उसका फून भी ओफ आ रहा है कहीं ऐसा तो नहीं वो अपने माई के चली गई हो नहीं सर वो वह नहीं गई मैने वहां भी पता कराया उसकी कोई फोटो अगर है उनका किसे के साथ कोई जगड़ा पटुषमनी नहीं सर ऐसा कुछ भी नहीं बट सिंपल लोग है, सर अबाव आपसे यह किस न काकिए सिंपल लोगों की किसी से कुई दुश्मनी या जगड़ा नहीं होता पैश यह भी तो हुसकता है हो अपनी मर्जी से कहीं चली गई है उसकी किसी से कोई दोस्ती या अफेर वगर है? सर कैसी बाते कर रहे हैं आप? सर वो ऐसी नहीं है मेरी बीबी है वो साथ महीने की प्रेगनेंट है सर दू महीने में हमारा बच्चा होने वाला है शुकला इनकी पतनी की डिटेल्स ले लो और चान भी इन शुरू कर दो इनकी पतनी की फोटोग्राफ्स मार्केट में सब जगा सर्कुलेट करवा दो लोकेशन रिकार्ड्स, कॉल रिकार्ड्स, सब निकलवा देखो कि शायद किसी ने कुछ देखा हो जो, अब आई मेरे साथ सर हेमा देवरानी है मेरी साथ महने की प्रेगनेंट है हम लोग भहुत यान रखते हैं उसका वो तो प्रेगनेंसी में चलते फिरते रहना सेहत के लिए अच्छा होता है इसलिए घर के छोटे-मोटे काम करने देते हैं लेकिन कल जब वो सबजी खरीद में निकली तो वापस घरी नहीं लोटी सर यकीन मानी है हमारा हमारे परिवार में कोई जगडा कोई मनमुटाव है ही नहीं सर आज के जमाने में भी हम लोग जॉइंट फैमिली में रहते हैं छे लोग क्यों परिवार है साथ में का तो बड़ी बेसबरी से इंतिजार चल रहा है सर अमने हमा के फैमिली आसपर उसके मार्केट हर जगा पुछताच किया लेकिन कहीं से कोई सुराग नहीं मिला मार्केट के किसी भी सेजरी भी फुटेज में वो देखने ही रही उसका फोन भी घर से बाहर स्विच आफ हुआ है मैंने कॉल डेकोर्स खुझ चेक है ज्यादा तर घरवालोग के ही नंबस है और फिरवती के पैसों के लिए भी तक कोई फोन नहीं आया पॉसिबल है कि एक नैपिंगा केसी नाओ अब सवाल यह उड़ता है कि हमा गई तो गई कहां क्या अपनी मर्जी से कहीं चली गई मैडम क्या हुआ अपके साथ संबले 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 अपने अपको कोई पानी ला पानी ला मैडम मैडम क्या बात है क्या हुआ आपते मिलने आ रहे थी अचानक बिहोश होकर गीरे हेमा आई हेमा हेमा क्या होगे तुम्हे अरीगे सब कहां चली गईती तो मैंनो गुरूप में की बहुत कोशिश की लेकिन अरीगे नहीं रूप पाए हेमा तुम क्या कह रही हो मैं सब सी देने चारी थी मार्केट में और मेरे सामने बहन आके रुकी सब इतना चल्दी हो गया कि मैं कुछ समझ ही नहीं पाई और जब समझ में आया तो और होने मेरे आग मूँ और पैर बांध रखे थे फिर पथा नहीं वह मुझे वहां से का लेके गए और मुझे पम्रे में बंद करके रख दिया और फिर मुझे मुझे दर्ट शिरू हो गया मुझे अज़ा मुझे अवरत भी थी और इसने मेरे दिवरी वही करा दी मेरे बच्ची को मेरे साब में से बता है जले गई मेरे मेरे में बहुत चलना ही में बहुत किरके डाई लेकिन किसी देने मेरे सुनी और उस इवेंट से मुझे फेक के चले गए मैं बहुत मुशके से यह तक पहुची हूँ आप ने उन शिटनेपर्स का या फिर उस औरत का चेरा देखा है या फिर कोई ऐसी बात जो आपको यादो सर उनका चेरा हमेशा ढगा रहता था आपके हाँ जोड़तू प्लीज पेरा बचा वापस ना दो सर मुझे सवज में नहीं आ रहा कि आप हेमा का मेडिकल क्यों कराना चाहती है तुम अवरेड़ी तनी परेशान है यह जानने के लिए कि हेमा के साथ डिलीवरी के लाबा कोई मारपीट यह जोरजबरदस्ती तो नहीं हुई लेकि niet हैमा बिल्कुल ठीक है उसके साथ कोई मारपीट कोई जोरजबरदस्ती नहीं हुई और एक बात उसने किसी बच्चे को जनम नहीं दिया दे भी नहीं सकते क्योंकि वो प्रेग्नेटी नहीं थी सर राजेश भिया की दो बेटिया हैं वो बेटा नहीं दे पाए अब सब की उमीदे हमसे हैं कि हम खान्दान को एक बेटा एक बारिष तेंगे सर हम तो बहुत कोशिश करती थे लेकिन मैं कभी प्रेग्नेंट हो ही नहीं पाई सर हालत इतनी खराब हो गई थी कि घर में आते जाते सब मुझे ताना देते थी अब उन्हें तो कुछ नहीं कह सकता था तो अपनी सारी भडास मैं हेमा पर जाकर निकालता था अदू तो बेको भगवान पे भरूसा रखो जब उचाहेगा बच्चा हो जाएगा और अगर हमारी किसमत में है ये ने तो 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 क्या कर सकते हैं? तुम्हाँ खराब है तुम्हारा हम भगवान और किसमत के भरूसे नहीं बढ़ सकते हैं तो भी बताओ क्या गुरू मैं? साथ महीने पहले हमने ये प्लान बना है कि सब को जाकर के जूट कह देंगे कि हेमा प्रेगनेंट है और प्रेगनेंसी के साथ महीने में ये किडनैपी का नाटक ताकि हेमा जब लौटकर वापस जाए और सब को बताए कि उसने अपने बेटे को खो दिया है तो पूरे परिवार के सिंपथी मिले और हमें ताना भी नहीं सुनना पड़े सार मैंने तु अदूल को का था कि ये सब करने का कोई फायदा नहीं है ये कि नहीं होने तुम दोनों कुछ बागल बागल हो किया ये अपना दिमाग इसी तरह की गटिया प्लाणिंग में इस्तिमाल करते हुआ कभी IVF सेंटर का नाम नहीं सुना आप लगों तो ही चले जाते है नजाने तुम जैसे कितने कपल से तरहसते हוא निए अपनी उलाद वीलिया वह से ये मैं प्रेरली स्रहिसे में है आप लगों अभी तो जाने दे रहा हूं आप लगों अगली बार आजा कोई नाटक किया तो मेरे सो बुरा कोई नहीं को या से टथे हैं आप लिए संट्यूजूजू है ना, तो कुछ परेशान लग रही है. जया भाभी, हेमा का पूरा परिवार है उसका ध्यान देने के लिए. आप अपना देखिए. आपको भी तो दो मेने में बच्चा होने वाला है. बाकी हेमा को डरने की कोई जरूरत में. है ना हेमा? अपना पूर्ण करें तो. सर, मेरी पतनी कायब हो गया, सर. सर, प्ली मेरी मदद कीजी. तुम वही हो ना? जिसने पेशली बार भी अपनी प्रेगनेंट वीवीगे के नैपिंगा जूटा नाटक रहा चाता है? तुम फिर आ गए हैं आप़र? यह पुले स्टेशन है, कोई पंचारी की दुकान नहीं है. सर, मैं कसम खा के कह रहा, मैं इस बर जूट नहीं बोल रहा. सर, आपके कहने पे आइवीफ सेंटर पे भी गय थे हम, सर. सर, हिमा प्रेगनेंट होगी थी, सर. सर, मैं साथ महीने की प्रेगनेंट है. पिछली पार की तरह प्रेगनेंट है? नहीं सर, इस बर सच में प्रेगनेंट है, हमा सर. सर, आज उसकी गोद भराई की रसम थी, सर. सर, सर, आपको यकी नहीं नहीं हो रहा हूँ ना. आज की फंक्शन की फोटो देख लीचिया. सर, मैं जूट नहीं बोल रहा है, सर. सर, ये सारी फोटो ज आज की हैं, सर. आज सुबे की. कब गाया गुई है? सर, फंक्शन के बाद दोपैर में सब लुक सोने चले गए. शाम में जब सोकर उठें, तो हेमा गायबती, सर. सर, हमने हर तरफ ढूड़ा. और तो, सर, उसका फोन भी स्विच आफ आ रहा है. सर, प्लीज कुछ कीजिए, सर. ठीक, अपनी पत्नी की फोटोग्राफ और बाकी की सारी डिटेल्स इने लेक पा दो. लेके नगर ये, इस बार भी नाटक हुआ, तो इस बार तुम्हें दोनों पत्ति पत्नी को जेल में बैठके नाटक खेलना पड़ेगा. नहीं, सर, कोई नाटक नहीं, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूं सर. मेरे सर. जी, सर. साथ महीने की गर्वती औरत कहां जा सकती थी और क्यों? क्या इस बार उसे सचमुच किसी ने अगवा कर लिया था? क्या फिर पिछली बार की तरह वो खुद अपनी मर्जी से कहीं चली गई थी? जूठी के ड्नैपिंग के बाद हेमा के साथ क्या हुआ? सर, मोबाइल लोकेशन रिकॉर्ड के मुताबिक, हिमा का फोन एक फेवरी को शाम के चार बजे शताब दी नगर में स्विच आफ हुआ है. शताब दी नगर? सर, महां करने क्या कही थी हिमा? पता नहीं, सर. मैंने अतुल को भी पुछा था. उसे भी कोई आइडिया नहीं है, क्या करने गई थी वह वहा है. आइडिया नहीं है, आइडिया नहीं बता नहीं रहो हुआ. फेर, वो तो पता चली जाये गएक. हिमा के call records का क्या हूँ? हिमा के call records के मुताबर, जादा तर calls family members को किये गये हैं, खास करके अतुल को. सिर्फ एक number ऐसा है, जिस पे लगातार हिमा की एक महने तक बात हुई थी, लेकिन हिमा के गायब होने के एक महने पहले, पात्चित बिल्कुल बंद होई थी. पता करो इस नंबर किसका है? Yes, sir. Sir! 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 मेरी बेटी, sir! Sir! आप आर चली, आप ऐसे हंदनी आसा. Sir! Sir, मेरी बेटी को बचार. जानी का मेडम, बोलने में, कहिए क्या बादी. Sir! मेरी एक दिन के बेटी गायब हो गई है, sir. मेरी मदद कीचे, sir. उसे वापस लादीजे, please, sir. मेरी मदद कीचे. Sir, तल सुबह City Nursing Home में सुना ली के डिलिवरी होई थी. और तक्रेबन 11 अच्छे हमारी बेटी पैदा हुई थी. Sir, आज सुबह जब सुना ली वाच्छाम साइस हो, हमारी पैटी गायब थी, sir. Sir, अमने सारा हॉस्पिटल देख लेटेगे, किन हमारी बच्चे कहीन इमिली, sir. Sir, मेरे पैटी को वापस लादीजे, sir. उसे ढूंदीजे, sir. देखे आप, शान हो जाईए, चिंता मत कीजे, हम जल से जल आपकी बच्ची को डूंदने की पोशिश करेंगे, आप कंप्लेट निफा दीजे बाद, किवारी मेरे मेरे, इनके कंप्लेट देलोगा. Sir, साथादी नगर में एक औरत की लास मिली है, sir. साथ रेटी अपलो, साथ रेटी नगर में एक औरत की उम्र 25 से 26 साल है. जादा खून बहने के वज़े से कल रात को, यानि कि दो फेवरी के रात, आठ से नौ बजे के बीच उसकी मौत हुई है. Sir, यूट्रिस के साइज के हिसाब से, करीब साथ से आठ मेने का ब्रून था. मतलब के बच्चे को जन्ग से पहले उस औरत का पेट काट कर बाहर निकाला गया. Sir, सर जहां उस औरत की लास मिली थी, उससे कुछ दूरी पर साथ मेने का ब्रून भी मिला है. इन सारी चीजों को देखते हुए, और बॉड़ी की डिटेल्स को देखते हुए, ये लाश हिमा की लगती है. चुकलाइक काम करो. हिमा के अजबें अतुल को लाश के शिनाग के लिए बलाओ. Sir. बॉड़ी को कर से हमी एक कपड़े और देहने मिलें. हिमा! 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 एक एक और बॉड़ी है. बच्चे की बॉड़ी हमें इनी के पास से मिली थी. दोनों बॉड़ी के बलाओ संपल आमने टेप्स के लिए भेज दिये. लेकि मैं कर्फर्म कर पाए कि बच्चा इनी का है. देखिए, मैं जामता हूँ कि यह मुपा नहीं है ऐसा सवाल करने का. फिर भी, क्या कोई ऐसा है जिस पे आप लोगों को शब हो, जो यह कर सकता हूँ? अरव आपको पहले ही बता चुक है. हम बहुत सिंपल लोग है, सर. अबहुत किसी से कोई जगडा, कोई दुश्मन ही नहीं है, सर. तो शायत ही कोई ऐसा हो. शुक हेमा के माँ बनने से दुखी होगा. शुकला मेरे पूरे कैरियर में मैंने ऐसा केस कभी नहीं देखा, जिसमें किसी औरत का पेट चीरिने के लिए सर्जिकल एक्विप्मेंट का इस्तेमाल किया गे. कातिल बच्चे को जिन्दा रखना चाहता था या फिर उसे मारना चाहता था. इस हद तक वो हेमा से नफ्रत करता था कि उसका चेरा तक भी गाड़ दिया. लेकिन क्यूं? क्यूंकि हेमा के घरवालों का कहना है, ऐसा कोई भी नहीं जो हेमार उसके बच्चे को नुकसान पहुचाएगा. तो क्या कातिल इन तीनों घरवालों में सी कोई एक है? अतुल, कहीं ऐसा तो नहीं, अतुल अपनी बीबी से जूटे प्यार का और फिक्र का दिखावा अमारे सामने कर रहा हूँ. लेकिन सर्म मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, अतुल का मकसद क्या हो सकता है? वो अपनी ही बीबी और बेटे का मार्डर क्यूं करेगा? अब ये तो पता नहीं, लेकिन पता करना पड़ेगा. शुपला, तुम्हें इस केस में कुछ भी आजीब नजर नहीं आ रहा है? सर, अभी तक तो नहीं, लेकिन एक टीम लगातार पूछताच कर रही है, आम शूर बहुत जल्द कोई न कोई क्लू हाथ लग जाएगा. सर, सर, श्रतापती नकर में एक दाइमा है, जो इस पूरे तहसील में घरों में बच्चों की डिलिवरी करवाती है. और सर, हेमा का मोबाइल उसके घर के पास ही स्विच आफ हुआ था. आप इसे जानती है? जी, इसे कैसे बूल सकते हैं? अभी दो दिन पहले तो आई थी हमारे पास? क्यों आई थी आपके पास? जाके एक समस्या थी, वही हलका राने आई थी हमारे पास. दाइमा, क्या पेरी मदद कर सकती है? मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए. प्लीज किरा दिजी इसे. बॉर आ गई है क्या? हां? क्या बोल रही है? अरे हम इन हातों से दुनिया में नया जीवन लाने का काम करते हैं. और तू, तू हमें जीवत्या करने को कह रही है? अरे क्यूं मारना चाहती अपने बच्चे को? बिटिया वो बड़े किस्मत वाले होते हैं, जिने उपर वाला ओलाद देता है. तो आप ये बच्चा गिराने मेरी मदद नी करेंगी? ना बिटिया, ये पाप हमसे तो ना होगा. क्या? हेमा अपना बच्चा गिराना चाहती थी? हाँ तो, यही तो बोल रहे हैं हम आपको इतनी देल से. उसने कुछ बताया कि वह क्यों अपना बच्चा गिरवाना चाहती थी? नहीं, हमने भी बहुत पूछा पर कुछ बोली नहीं वो. अचा कोई आया था उसके साथ या वो अकेली आई थी? आई तो अकेली थी, पर हाँ, बार बार अपना फोन देख रही थी. क्या देख रही थी, मोबाइल? वो तो मालूम नहीं, लेकिन वो बोली कि, दर्मा, क्या में फोन चार्ज कर सती हूं यहां पर? वो देखिना हम बैटरी खतर हो रही है, तो फोन बंद हो जाएगा. पीटिया, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है, पर तुम खुदे देख लो, बिजली नहीं है, शाम को छे बज़े तक आएगी. अच्छा, आप यह बता सकते हैं, कितने बज़े के आस-पास की बात रही होगी? जही कोई शाम के चार बज़े होगी. शुकला, बड़ी अजीब सी बात है, इमा बच्चा चाहती थी, बच्चे को जन्द भी देने वाली थी, वो भी लड़का, जिसके लिए उसकी फैमिली ने उसे परिशान कर रखा था, सुबही उसकी गोद भराई हुई थी, फिर अचानक ऐसा क्या हुआ होगा, जिसके लि सुबही नहीं है, पर यह तो हो सकता है कि किसी इंसान ने कुछ देखा हो, कुछ सुना हो, हिमा उस देन अपना फोन चार्ज करना चाहती थी, शुकला, हिमा के साथ जो कुछ भी हुआ, तो चार बजे से नौ बजे के बीच में हुआ, सर, हिमा के कॉल रिकॉर्ड में जो न अपने बच्चे के ट्रीटमेंट के लिए गई थी, महेश शर्मा, सर, यह महेश शर्मा तो सिटी नर्सिंगों में भी वाटबवाय का काम करता है, और जिस दिन मैयुरेश और सोनाली की एक दिन की बेटी गायब होई थी थी, उसी दिन से वो काम पे नहीं आ रहा है, फोन हमार उसकी बच्ची को, ऐसी ही मारा था है, बोट, आम कुछी नहीं किये, साब, सच बता रहा है, कसम खा के बोलना है साब, आम नेर्टों से, हम कुछ ते किये है, जूटी कसम खाना छोड़ और सच उकलना शुरू कर, परना हेमा और उसकी बच्ची के मडर के जुन में यह लटका है काहे बैठी, अरे माँ बनने वाली हो, तेरा खुश रहा करो, बैश भाई, कैसे खुश रहा हूं बैश बाई, जब पता है कि मेरी पेट पे, बेटारी एक पेटी है, वो बेटी जो किसी गों भी नहीं चाहिए, मैं जाके भी अपनी बेटी को नहीं रंग सकती, मैं अपनी पेटी को फूरी बार दूँ, माँ होकर ऐसे राच्चा जैसी बाते काहे तो करती है, अरे किते भाहे मान असे बच्चा गोध लेने के भी ठरस रहे है, उन बैचारों को दे तो, उनका जीवें सफल हो जाएगा, एमा को ये किस ने बताया कि उसके पेट में लड गई और हमारी जान आफत में आ गई, कहाएं कि हम सामने वाली फैमिली से बेटी देने के लिए एडवांस पहले ही उठा लिए इसलिए हम सुनाली की बेटी को चुरा लिए इसे पता लगवाओ को सुनाली और मयूरेश की बेटी कहां पर है, उसे यहां लेकर आओ, इसके पर उसके बच्ची के मुड़र का चार्ज लगाओ, और हां, इसके कॉल रिकॉर्ड और मोबाइल लोकेशन रिकॉर्ड तारे निकलवाओ, पता करो दो फरवरी को यह कहा था, जिस दिन हमा शदापती न कर गई थी, जहां उसका मुडर हुआ था, यहां उसका मुडर हुआ नैचरली प्रेगनेट हो गई थी, लेकिन डॉक्टर, जहां तक हमें पता है, हेमा के पती हतुल का स्पर्म काउं ब्लो था, इसकी वज़ए से हेमा प्रेगनेट नहीं हो सकती थी, इसे ही तो चमतकार कहते हैं, जब इंसान पूरी तरह से हताश हो जाता है, तो उपर वाला उसे निराश नहीं होने रिता, क्या कभी हेमा ने ये जानने की कोशिश की कि उसके पेट में जो बच्चा है, वो लड़का है ये लड़की, एक नहीं कहीं हजार बार उचा था, पर मेले उसे साफ मना कर दिया था, उन्होंने आप से कभी बच्चा अबाट करवाने की ये क्या बकवास है सर, ये सक कैसे हो सकता है, हेमा के पेट में पढने वाला बच्चा अथूलका नहीं होगा, तो किसका होगा? जर्णा तमीज से बात कीजी, ऐसा मैं नहीं, डिएन आ रिपोर्ट करे रही है कि हेमा के पेट में जो बच्चा था, वो अतूलका नहीं था, ह तुल क्या पक्रा है होश में थोड़ी तो शर्म कर, मुझे शर्म नहीं है अरे आपको शर्म आई थी भूल गया जब भीमा प्रेग्नेट नहीं हो रही थी तो आते जाते कैसे तालाज देते थी और उसनी माई साथ, जब में आफिस जाना था अरे तब मों हज कर दी थी आपने अरे अतुल, अब ही है छे साल हो गए तेरी शादी कुछ, है? तुझ बच्चे उचे बारे में सोच रहा है? तुछ से नहीं होता है तो मुझे बोल मैं करता हूँ अतुल, वो बच्चा राजेश का भी नहीं हो सकता अगर ऐसा होता तो डियने रिपोर्ट में राजेश का भी डियने पचास परसेंट मैच होता है एमा के बच्चे का पाप कोई और ही था सुन लिया न अतुल, पढ़ गई न आप कालेजे में थंड़क मैं आज अपने बड़े भाई को सब के सामने बेज़द कर दिया वो भी उस भाई को, जिसने कभी तुझे अपना छोटा भाई नहीं समझा बलकि हमेशा अपना बेटा माना सर, यह अतुल, अपनी बीवी के प्यार में अंधा हो चुका था इसे तर यह तक नजर नहीं आया कि इसकी बीवी कहां-कहां मुह मारती पिर रही थी क्या मतलब? सर, हमारी कॉलनी में यही आगे एक कपल रहता है जया और अश्विन हेमा उनके घर घंतों विताती थी हेमा मंदिर से आ रहे हो? हाँ, भावी क्या हुआ? पुरा पसीना पसीना हो रही हो चलो, बोड़ी वेर मेरे हां अराम कर लो फिर चली जाना भावी, मैं शाम को आता नहीं, कुछ नहीं, चलो अंदर चलो, चलो, चली चलो मैंने खुद कितनी बार पेखा है कि जया अपने घर का दर्वाजा बाहर से बंद करकर उन दोनों को अकेले छोड़कर चली जाती थी अब भगवान ही जाने वो दोनों अंदर अकेले पे क्या-क्या गोज़ाती थी नवाल सबाल की अरे तू मुझे क्या चुप कर वा रहा है यह सब तेरी बीवी तेरी पीट के पीछे गड़ी थी जब तू ऑफिस में रहता था तर अभी जब हेमा प्रेगनेट हुई थी उसी के आसपस जया भी प्रेगनेट हुई थी लेकिन कहते है ना भगवान सब देखता है अभी एक दो दिन पहले उस कमीनी जया का बच्चा भी गिर गया ताला ला को हुआ यहां कोई है क्या आसपस लेको सर यही सेरिया का वाटमेंद है यह घर क्यू बंद है? घर वाले का है? क्या जाने साहब जया भावी का बच्चा पैदा होते हैं गुजर गया तीन तारीकों गय थे दफनाने के लिए उसकी अगली सुभा से ताला जड़ा हुआ ठीक है तुम जाओ वो किस है शुकला सार इजया और उसके हैस्बन का फोन नमबर पता करो दोनों के call records, mobile location records, सब पता करो दोनों के phone surveillance पे डालो पता करो यह दोनों है कहां पर शुकला अगर उर्मिला सच बोल रही है तो हेमा और उसके बच्चे के कतल में यह अश्मिन एक एहम संदिक्द है पर एक बात समझ में है हमा ने खुद महेश और विमलादाई से यह क्यों कहा कि उसके पेट में बेटी पल रही है जबकि उसके पेट में बेटा पल रहा था उसे किसने गलत information दियोगी जिसकी वज़े से वो अबाट तक करवाने पहुंच गई अब उसके बच्चे का बाप है कौन अश्मिन? यह फिर कोई और? सर्! सर अतुल के कॉल रिकॉर्ट में एक नंबर मिला जिसपर उसके अकसर बाठ्चित होती है किसका नंबर है जा? सर अतुल के घर में काम करने वाले बाई रतना का और जब हमने रतना के बारे में पता किया, तो ये पता चला कि रतना भी साथ मेने फ्रेगनेंट है और अतुल उसे पिछले कुछ दिनों से पैसो की मदद कर रहा है तो कहानी में एक और ट्विस्ट ये सिंपल लोग तो कुछ जादा ही गुमावदार निकले चला, इस रतना से भी पूछ ताज कर लेते हैं कि उस पर इतनी महरवानी किस लिए हाँ साब, ये सच है, कि मैं मिश्रा जी के वहां मेट का काम करती हूँ अतुल साब तो भगवान समान है उन्होंने मेरी हालत दे के खुद ही बोल दिया कि तुम आराम करो, आप तंखा घर में ही मिल जाएगी इसी हालत की वज़े से अतुल तुमें तंखा दे रहा था या फिर वज़ा कोई और थी या फिर इसलिए दे रहा था, क्योंकि तुम अतुल के बच्चे की मा बनने वाली हूँ ये कौन बोल दिया साब हम गरीब हैं, हमें तो कोई भी कुछ भी आके बोल देता है लेकिन उत भगवान समान आदमी पर खीचल मत उचा लिये वो तो हेमा दीदी को इतना प्यार करते हैं कि किसी की तरफ नजर उठा कर भी नहीं देखते प्यार करते थे अब ना तुम्हारी हमा दीदी रही और ना ही उसका बच्चा क्योंकि दोनों को रास्ते से तुमने आटा दिया ताकि तुम अतुल की जिंदगी में शामिल हो सको चाच है ना ये बात क्या? हमा दीदी नहीं नहीं? ये तो मुझे नहीं पता साब मैं तो कई महीने से घर से बहार भी नहीं निकली अरे सब कैसे और कौन किया? सब कुछ तो ठीक चल रहा था हमें याद है हमा दीदी जब पेट से थी तो अतुल साब को डर था कि कई उनकी बेटी नहीं हो जाए और साब अतुल साब को पता था यह हमारे पहले से दो बेटे हैं और वो कुछ महीने पहले हमारे पास आए रत्ना अगर इस पार भी तुझे बेटा होगा और हमा को बेटी तो क्या हमारी बेटी के बदले तू अपने बेटे को देगी? किसी को कुछ पता नहीं चलेगा तेरे पती को भी नहीं बुल देगे अपने बेटे को और इसके बदले में तुझे पांच लाख रुपए भी दूँगा फिर जब तुम्हे यह पता लगा कि हमा के बेटा होगा तुम्हें पांच लाख रुपए जाते हुए नहरा है इसलिए तुमने हमा और उसके बच्चे को रास्ते से ही अटा दिया ताकि अतुल के जिंदगी में ना सिफ तुम्हारा बच्चा और तुम भी आजा नहीं साप जेतना आप बोल रहे हुता तो दिमाग भी नहीं हा हमारे पास कसम से साप हमने हमा दिदी को नहीं मारा अगा इसलिज मस्यों बोलो मिष्ण गुड बेरी गुड सर्द जयो और आशिन पपरेमें बोलो बोलो सर्द मेरी पहली शादी में मेरा तलाग हो चुगा था मेरे पहले पती ने दोनों पच्चों को अपने पास ही रख लिया था उसके बाद मैं अश्विन से मिली और हम दोनों ने शादी कर ली जबकि मैं मेरी पहली शादी में ही अपनी नजबंदी करा चुकी थी सर, मुझे तो नहीं, लेकिन अश्विन को अपना बच्चा चाहिए था जो मैं उसे नहीं दे सकती थी फिर मुझे हेमा और उसके हालात के बारे मैं पता चला मुझे पता चला कि अतुल के लोस्परम काउंट के वज़ा से वो कभी मा नहीं बन सकती है फिर हमारे बाबा जी ने हमें बताया कि हमारी किसमत में बच्चा है लेकिन वो हमें हेमा के जरीय मिल सकता है इसलिए फिर मैंने हेमा से दीरे दीरे दोस्ती बढ़ाई उसके बाद वो अपना दुब बताने के लिए मेरे पास आती थी और फिर मैं उसे लसी या जूस में नशे की गोलिया मिला कर देती थी, जिससे वो सोजाती थी और उसके बाद अश्विन उसके साथ सम्मन्द बनाते थे इस उमीद में कि वो हमें हमारा बच्चा देगी है वो बच्चा जिसे वो अंजानी हमारे लिए पैदा करेगी फिर हेमा ने एक दिन मुझे बताया कि वो बीना IVF ट्रीट्मेंट के नैच्रल तरीके से प्रेगनेंट हुई है तो हम समझ गए थे कि वो बच्चा अश्विन का ही है उसके बाद हमने अपना प्लान आगे बढ़ाया और फिर मैंने भी सब को बोला कि मैं भी अब प्रेगनेंट हूँ हेमा मुझे बताती थी बल्कि हेमा क्या बताती थी मैंने खुद देखा था कि उर्मिला उसके साथ अच्छा बरताओ नहीं करती थी क्योंकि हेमा एक बेटी को जन्म देने वाली थी पपीता बच्चे की सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है खाले नहीं भाबी उपल भूखनी सच में ठीप बच्चे के लिए अच्छा है खाले फुड़ा सो खाले पुर्मिला भाबी ये क्या कर रहे हैं आप आपको पता है ना हेमा प्रेग्लेंट है और पपीता गरम होता है इतना भी नहीं पता बच्चे को नुक्सान कर सकते है हेमा की हालत को देखकर मैंने उससे कहा कि मुझे बेटा होने वाला है इसलिए मैं तेरी खुशी के लिए अपना बेटा तुझे दे दूँगी और तेरी बेटी मैं ले लूँगी हम उसे सच करने वाले थे, हम उसे किड्नाप करते और वो गायब हो जाती उसके बाद उसका बच्चा हम ले लेते और सबको ये बोलते कि मैंने उस बच्चे को जनम दिया पर हिमर पहले ही गायब हो गई थी हमें डड़ता कि हम किसी मुश्किल पर फख जाएंगे और इसलिए हमने जैके मिस्क्रेज का नाटक किया और एक गुडिया को दफना दिया ताकि लोग संदे कि वो हमारा बच्चा था और उसके बाद हम अपने गाउं में जाकर छुप करें इतनी मरदान की फूट रही थी शुकला अश्विन का डियाने सेंपल लो और हमा के बच्चे से मैच करके देखो अश्विन पर हमा के रेप का चार्च और इन दोनों पर हमा उसके बच्चे के मडर का चार्च लगाओ नहीं सर, हमने एमा को नहीं मारा कितनी मकारी की है क्या पता कि अब भी सच बोल रहे हूं सर जैसा आप सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है मुझे नहीं पता जया ने आपसे जूट क्यों बोला जया को जूट बोलके क्या मिलेगा लेकिन आपको सच बोलके थोड़ी बट रहात जरूर मिल सकते हैं अरमिला जी, इसलिए अब आप सच बोलिए वरना पुलिस को गुम्रा करने के मामले में आपको अरेस्ट पी किया जा सकता है, सब्जी हाँ? अब आप बोलिए अब आप बोलिए तो सब कुछ उसका हो जाता फिर मेरी बेटियों निधी और नेहा का क्या होता? पहले इनकी कोई कदर नहीं, उसके बाद तो… अब आप बोलिए जाता सर्, हेमा की तरह ये औरत भी प्रेगनेट थी, इसका भी पेट काटा गया है और सब चेहरा भी उसी तरीके से भीगाडा गया है, तकि पैचान ना हो सगी अगर चल क्या रहा है यह? वहन है जब पैचनेट औरतों को इतनी बेरहमी से मार रहा है ये तो तय था कि ये किसी एक ही अपराधी का काम था क्योंकि दोनों महिलाओं को एक ही तरीके से मारा गया था और गर्ब से बच्चा निकालने के लिए बकाइदा सर्जिकल एक्यूपमेंट्स का इस्तमाल किया गया था और मा और बच्चे का शव भी आसपास ही पाए गये थे ऐसा लग रहा था कि कोई जान बूच कर गर्वती महिलाओं को निशाना बना रहा था यह लीजे आपकी चाय अभी फिर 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 एक मेट मैं भार गया आपको शांती नहीं अब मुझे दो डॉक्तर ने आपको मना किया लग आम कुछ भी आटा जो भी गामे मैं करूँगा मुझे बताओ मिलीन अरे उसका काम उसे करने दे तू अकले क्या क्या करेगा क्या क्या कर सकता हूं उसकी लिस में आपको बात में दूँगा मैं जा रहा हूं फिलाल मार्केट आपके लिए फ्रेश सबजा लेने के लिए और आपके लिए फ्रूट्स लेने के लिए तब तक आप यहां बेढ़ेंगे, ठीक है? आई, राम से, राम से, राम से, राम से, राम और इनका ख्याल आप रखेंगे, ठीक है? ठीक है पुड़े के पास जिस औरत की डेड़ बॉड़ी मिली थी, उसकी फोटोग्राफ आस-पास के फुलिस स्टेशन में बेज़ दी ना? जी, साफ साफ साफ, मेरा नम गनेश है, साफ मेरी जोरू कल सुबसर गायवे, साफ तोनों बेटों को बोल को गयी थी कि गंटे अबन में काम से वापस आजाएग और अभी तक लॉट करनी आए, साफ अब तो उसका फोन भी बंदा आ रहा, साफ नाम क्या है तुम्हारी बेबी पर? रत्ना रत्ना? जी फोटो बगर रहा है? जी यह देखे है, साफ और कोई निशानी? साफ, उसके हाथ पर गुदा भी हुआ है क्या पर? आईए हमारे साफ आईए हमारे साफ रत्ना रत्ना में क्या हो गया तुमके रत्ना? रत्ना के बॉड़ी के साथ एक बच्चे की भी बॉड़ी बुठी रत्ना को भी ठीक उसी तरह से मारा गया था जैसे की हमा को रत्ना भी हमा की तरह प्रेग्नेंट थी अर्जन पेशिस पे रत्ना के काल रिकॉर्ड्स और मॉबाइल लोकेशन रिकॉर्ड्स निकल दा पता करो उसके मॉबाइल की लास्ट लोकेशन क्या थ। यह जो भी है। इससे पहले के वो दूसरी प्रोग्निन डेडीज को अपना शिकार रमना है। हमें उस तक मौचना होगा। क्या रतना के मर्डर की वजए उसकी प्रेग्नेंसी थी या फिर कुछ और। इधर अश्विन और जया पाडल की बात सथ साबित हो गई। मिस्कैरिज का नाठक करके उन्होंने गुडिया ही दफनाई थी ये बात पुलिस इंवेस्टिकेशन में साफ हो गई। फिर सवाल ये उठता है कि अगर अश्विन और उसकी बीवी दिर्दोश हैं, तो गर्वती औरतों का पेट शीर कर निकाले गए अजनमे बच्चों के केस में दोशी कौन है। इन दोनों औरतों के साथ क्या और क्यू हुआ। Are you sure? Sir, 100%. ये देखिया. रतना के मोबाइल की लास्स लोकेशन शाताद दिनागर दिखा रहा है। विम्ला दाइमा के घर के पास है। जो कि हेमा के भी लास्स लोकेशन थी। Sir, आज तक हमें ना हेमा के मोबाइल मिला और रतना के मोबाइल के बारा में कुछ पता चाला। सर इतना सब कुछ महज़े कित्ते फाक नहीं हो सकता चलो शुबला सर क्या रतना मर गई कैसे और साथ अगर रतना मर भी गई है तो इसमें हमारी क्या गलती है आपने मेरा घर की उलट पुलट कर रखा हुआ है रतना के फोन के लास्ट लोकेशन के मताबिक रतना का फोन यहीं पे स्विच आप हुआ है अब आप यह मत कहिएगा कि उस वक्त बिजली नहीं थे क्योंकि बिजली उस वक्त उस दिन भी थी अहां तो साब हमने कब कहा कि यह बिजली नहीं थी यहार रतना यहां नहीं आय थी आय थी वह जाज करवाने के लिए फिर चली गई कहां चली गई अब यह हमें कैसे पता साब सार अब यह देखिए एक नहीं तीन तीन फोन दिले पर तीनों के तुन अश्रीच ओगे किसके पोन है यह? जी यहार के मगनमड़ देखिए अब देखिए कुछ मैना का डॉक्टर हूँ मैं तो मुच्छ ज़रा थीकते पेशाना सब मिलिन नाम है उसका वो डॉक्टर बनना चाहता था मैं भी यह सुनके बहुत खुश हुई थी कि बेटा डॉक्टर और मा दाई मा सब बढ़िया चलेगा और उसने तीन बार पेपर दिया और तीनों बार फेल हो गया पर उसने हिम्मत नहीं हारे थी डॉक्टर क्या सर्जन भी बन जाओंगा मैंने सोचा यह भी ठीक है कोई अपनी मा के पेट से थोड़ी ना सीख के आता है तभी से उसने डॉक्टरों वाले सारे औजार इखटा करना शुरू कर दिये कैंची छूरी ब्लेड सब कुछ मिलिन है कहा था अगवाल जाने सब कहा मिलेगा सुबह चाते वक सिफ इतना ही बोलके गया था कि अम्मा आज प्रैक्टिस है प्रैक्टिस? जी मिलिन का नंबर दो आमे नंबर दीजे जल्दी सब चिलाने से क्या होगा हमको नहीं याद उसका नंबर पून दीजे अपने सब मिलन का नंबर एक आप अलो मैंने अभी अभी आपको एक नंबर भेजा है मुझे तुरंत उस नंबर की लाइव लोकेशन चाहिए यह मिले बटन जा जच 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 बस मुझे जच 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 कोदेखो एंग है हॢँ स्छोप्ट मुझ ». भाल देको मेंा कि एक जाद देक एक एक स हो Mishra, ि को एक लोगज़। आपिए, कि अपिए, एहुआँ जाए जाएँ आपिए, कि अपिए, एफ्टिन ना, पिछिंदा मत ञे, आप नहीं कहे ना? वहत हो गे तेरी डॉक्टरी, बाकी की सब्जरीरी अप जेल में करना हैं, तुम जैन से हैं, प्राक्टिस भी नी करने दे रहे हो? पुछी, पुछी तर्षी बाभी, मैं अपकी मदद नहीं कर पाया आपको किसी और डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा उन्से जादा मदद की ज़रूरत ना तुझे है चल सरी मदद करते है, चल अगर राप बीच में नहीं गुस्ते तो मैं अब तक सर्जरी कर चुका होता और मनीशा भाभी एक हल्दी बच्चे को जनम दे चुकी होती इस बार मरा एक्सपूरिमेंट पक्का सक्सेस्फुल होता पर आप ने खराब कर दिया मिरा अपरेशन रोग दिया कर देमा को कि उमारा अपर अपर मारा नहीं सरु जैने तो इसकी नआप कर देए वो मेरी मा के पास आयी ती बच्चा आपार आपकर वाने के लिए मेरी माँ ने माना कर दिया तो मैंने असमें उसकी मदद कर देता हूँ और फिर मैंने उसका पिछ्ण किया क्या बोला, दाइमाने? यही कि तुम मेरी मदद नी कर पाएंगी ठीर छोड़ अब जो होगा देखा जाएगा ऐसे कर तुगहर चल मैं पुरासा बजार हो के आती हूँ छेक है देले अब चाहो तो बच्चा बाउट पिरने में मैं अपके मदद कर सकते अब नहीं आप गवराईये मत, मैं एक डॉक्टर ही हूँ और मैंने काफी डिलिवरिया कराईये प्रोसिजर बिलकुल नॉमल है और इजली अपॉर्ट हो जाएगा आइए, बैठिये ना फिर मैं उसे अपने घर के पिछे खाली गुदावन में लेगे यह तुम कहा ले क्या है हो मुझे? तुम तुम कहते तुम डॉक्टर हो? हाँ, मैं हूँ, टेंशन मत लोग। देखो, मुझे ना तुमसे कुछ नहीं करा रहा है ते, रुक! मैंने सब सही किया था अरी, उसे क्या गड़ड़ कर दी थी? फून बहना बंदी नहीं हुआ जब बच्चा बहर आया, वो रोया तक नहीं फिर मैं समझ कैया यह दोनों मर चुके मुझे बहुत गुस्सा आया उस अउरत पर अरी, थोड़ा कॉपरेट कर लेती, तो क्या हो जाता? पर नहीं दोनों की लाश को मैंने ठिकाने लगा दिया एमा से पहले वेशाली का मर्डर किया था नहीं? मर्डर नहीं, सर्जरी अच्चली, वो मेरा पहला एक्सपरिमेंट था बहुत खराब काम किया था मेरे मुझे अपने आप पर बहुत गुस्सा आया तुने इसकी बॉड़ी कहा थेगी? उसकी बॉड़ी उसकी बॉड़ी मैंने नदी में फैंकती थी और अपना को क्यो वा रहा है रतना? वो वो मुझसे जवाब मांगना है उसकी हिम्मत देखी है उस दिन जब हम हेमादी को छोड़कर आटो में बैठे थे तो हम देखे थे तुम कुछ बात कर रहे थे न हेमादी से सच बताओ तुम ही न मारा न हेमादी को सच बता दो नहीं तो हम पुरीस के पास जाएगे फिर वही नपटेंगे तुम से सच जानना न तुम है? हाँ स्वाब आओ देखो देखो तुम यह कहां ले आए मुझे? काश मैं उन्हे यादगार के तौर पे अपने साथ रख पाता पर कोई बात याद के तौर पे मैंने उनके मुबाइल रख लिये शुकला अब तुम इसकी ऐसी सर्जुरी करो यह चाहे भी तो कभी यहां से बार ना निकल सकते वो मासूम औरतें जो नन्नी जिंदगी को जनम देने वाली थी किसी की सनक की भेंच चड़ गए अलांकि सबकी कहानी दर्दनाक है लेकिन हेमा जिसने एक बच्चे के लिए अपने घर परिवार यहां तक के पड़ोसियों की यातना छेली और जब वो उस खुशी को पाने जा रही थी तो एक बिमार मानसिक्ता ने उसका ही जीवन छीन लिया एक ऐसे वक्ती ने जिसका उससे दूर दूर तक कोई संबन नहीं था जिंदगी की होड, समाज और इच्छाओं के दवाव में इतना भी न आएं कि हेमा की तरह खुद जुर्म का शिकार बन जाएं और नहीं मिलिंद की तरह खुआशों के नाम पर पागल पन पाले अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी क्राइम पिट्रोल सतर्क के ब्लैक हैडलाइन जद्याय में एक और नए केस के साथ और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं सतर्क रहें सुरक्षित रहें जैहन